कांग्रेस के लोग आतंकवादियों को बिरयानी खिलाते थे और मोदी जी की सेना आतंकवादियों को गोली और गोला देती है।
बिसहड़ा गांव की चुनावी रैली में इस भाषण की वजह से यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ घिर गए हैं। भाषण में भारतीय सेना को मोदी की सेना कहने पर विपक्ष ने जब कड़ी आपत्ति जताई तो चुनाव आयोग ने संज्ञान लेते हुए uttar pradesh निर्वाचन कार्यालय से इस पर विस्तृत रिपोर्ट देने को कहा है। यूपी निर्वाचन कार्यालय को आज इस पर अपनी रिपोर्ट देनी है। चुनाव आयोग ने योगी के भाषण की पूरी कॉपी भी मंगवाई है। आइए आपको फिर से सुनाते हैं योगी का पूरा बयान।
कांग्रेस के लोग आतंकवादियों को बिरयानी खिलाते थे और मोदी जी की सेना आतंकवादियों को गोली और गोला देती है। यही अंतर है। कांग्रेस के लोग अजहर मसूद जैसे आतंकवादियों के साथ जी लगा करके आतंकवाद को प्रोत्साहित करती है, तो प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में आज आतंकवाद को, उनके ठिकानों को नष्ट और ध्वस्त करके आतंकवाद की ही नहीं, पाकिस्तान की कमर को तोड़ने का कार्य भी भारतीय जनता पार्टी की सरकार कर रही है। यही अंतर है।
योगी के इस बयान पर विपक्ष ने तीखी आपत्ति की।
मैं आपसे पूछना चाहता हूं, भारत की सेना आपकी सेना है, भारत की सेना है कि मोदी जी की सेना है? ये तो अपमान है हमारी सेना का। कहते हैं मोदी जी की सेना है, वो मोदी जी की सेना ने पाकिस्तान पे वार किया था। पूरे देश का अपमान है ये, भारत का अपमान है। मोदी जी की सेना कहां से आ गई?
योगी के भाषण पर कड़ी आपत्ति करते हुए टीएमसी सुप्रीमो ममता बनर्जी ने ट्वीट किया।
यूपी सीएम का भारतीय सेना को मोदी सेना कहना एक चौंका देने वाली बात है। सेना को यूं हड़पना और उसका इस तरह खुला निजीकरण करना हमारी सेना का घोर अपमान है।
कांग्रेस प्रवक्ता प्रियंका चतुर्वेदी ने ट्वीट कर कहा,
अब भारतीय सेना का नामाकरण करके मोदी की सेना रख दिया सीएम आदित्यनाथ ने। ये हमारी सेना का अपमान है। ये भारतीय सेना है, ना कि प्रचार मंत्री की निजी सेना। आदित्यनाथ को माफी मांगनी चाहिए।
हमारे जो सुरक्षा बल हैं उनके शौर्य और पराक्रम पर पूरे देश को गर्व है और मोदी जी पूरे देश का नेतृत्व कर रहे हैं।
गौरतलब है कि पुलवामा हमले और एयर स्ट्राइक के बाद राजनीतिक रैलियों में शहीदों और एयर स्ट्राइक की तस्वीर इस्तेमाल होने की शिकायत मिलने के बाद चुनाव आयोग ने 19 मार्च को सभी राजनीतिक दलों को एक सलाह जारी कर चुनाव प्रचार के दौरान राजनीतिक लाभ के लिए सैनिकों और सैन्य अभियानों का जिक्र करने से बचने को कहा था। अब देखना दिलचस्प होगा कि यूपी निर्वाचन कार्यालय इस पर क्या जवाब देता है और चुनाव आयोग क्या एक्शन लेता है। आज तक ब्यूरो।